सर्वेभ्यो नमः। devvani sanskritam YouTube channel में हितोपदेश की लाइव कक्षा में आप सभी पाठक महानुभावों का हार्दिक अभिनंदन है। मित्रों, हितोपदेश पुस्तक को हम पढ़ा रहे हैं, जिसके माध्यम से आपको अच्छी अच्छी शिक्षाएँ भी प्राप्त हो रही हैं और संस्कृत के ग्रंथों को पढ़ने का एक अभ्यास भी हो रहा है, जिससे आप अन्य ग्रंथों को पढ़ करके संस्कृत के जो शास्त्र हैं उनका अर्थ स्वयं कर सकें। इस कक्षा के माध्यम से आपको ये भी सिखाया जा रहा है। चलिएगा, ये सातवीं कक्षा है और सभी कक्षाओं को देखने के लिए प्लेलिस्ट में कॉलम बना दिया गया है हितोपदेश, उस पर क्लिक कीजिएगा और सभी कक्षाएँ क्रमानुसार पढ़िएगा। गत कक्षा में मैंने आपको कुछ श्लोक पढ़ाए थे। ये श्लोक पढ़ाए थे मैंने। अंतिम श्लोक ये था, अर्थागमो नित्यमरोगिता च प्रिया च भार्या प्रियवादिनी च वश्यश्च पुत्रोऽर्थकरी च विद्या षडजीवलोकस्य सुखानि राजन। ये श्लोक हमने पढ़ लिया था और ये कई श्लोक थे, ठीक है। अब इससे आगे जो वो राजा है वो जो सोच रहा है उसका चिंतन चल रहा है, क्या चिंतन चल रहा है, उसी चिंतन में श्लोक ये लिखे गए हैं नारायण जी के द्वारा, पंडित नारायण जी महाराज जी के द्वारा। चलिएगा, क्या कहते हैं, मैंने मूर्ख पुत्र की निंदा और श्रेष्ठ पुत्र की प्रशंसा इन श्लोकों के माध्यम से की जा रही है, जिससे प्रत्येक व्यक्ति, प्रत्येक माता-पिता अपने पुत्र को श्रेष्ठ बनाने का प्रयास करे, मूर्ख ना रहने दे। चलिएगा, आप पढ़ रहे हैं तो आप निश्चित रूप से इस बात को अपने जीवन में अपनाएँगे, अपनी संतति को श्रेष्ठ बनाने के लिए उद्यमशील रहेंगे। नारायण जी कहते हैं और कहते हैं कि भाई बहुत पुत्रों से क्या लाभ, एक पुत्र बढ़िया, एक ही पुत्र काम आता है। एक लौकिक उदाहरण भी देते हैं, लौकिक उदाहरण देते हैं श्लोक में। मैं बता देता हूं आपको कि जैसे बहुत बड़ा पहले के समय में आ, जो अनाज आदि रखने के लिए आ, कोठी कहते थे, कोठी। आजकल के जो बड़े बड़े डब्बे होते हैं गेहूँ आदि रखने के, तो उनको कुठाल बोलते हैं। तो उनको कहते हैं कि जिस प्रकार से कुछ बड़ी बड़ी जो बड़े बड़े डब्बे हैं गेहूँ रखने भरने के, जो कोठियाँ, उनको छोटे छोटे बर्तनों से भरें तो भरती नहीं है, भरती नहीं है, बहुत टाइम लगेगा। वैसे ही वैसे ही मूर्ख पुत्र चाहे सैकड़ों हो तो भी कोई लाभ नहीं है, कोई लाभ नहीं है। ठीक है, उनसे कुछ भी यश प्रतिष्ठा सम्मान मिलने वाला नहीं है। कहते हैं को धन्यो बाहुभिः पुत्रैः कुशूला पूर्णाढकैः वरमेकः कुलालंबी यत्र विश्रूयते पिता। कहते हैं कि को धन्यः बहुभिः पुत्रैः, दुनिया में कौन धन्य हुआ है कि उसके बहुत सारे पुत्र हैं इसलिए वो महान हो गया। भाई उनके उसने सैकड़ों बच्चे पैदा कर दिए इसलिए वो महान व्यक्ति था। <laughs> ऐसा वो धन्य बहुभी पुत्र ही, बहुत पुत्रों को जन्म दे करके कौन धन्य होता है? अर्थात कोई नहीं होता। आगे कह रहे हैं जैसे वो धन्य होता ही नहीं, कैसे कहते हैं? कुशूल आपू अपूर्णा ढकाई। कुशूल वो ही बताया मैंने, जो बड़ी बड़ी कोठी होती है गेहूँ आदि रखने की, ठीक है, आजकल टीन की बनी होती है, लोहे की। तो आढकई ही माने अपूर्ण आढकई का अर्थ है कि जो आढक एक माप है, जैसे ढैया बोलते हैं, ढैया, ढैया पहले ढैया चलती थी, ढैया लगभग सवा दो किलो की होती है, ठीक है। तो कहते हैं उन आढक्की का जो बर्तन है, आढक माने सवा के सवा दो किलो का, उसको भर भर के उस उसको डालेंगे तो कहीं वो भरी जाती है, नहीं भरी जाती। तो बड़ा वो कोठा है वो भरा नहीं जाता उससे, अर्थात भरा नहीं जाता मतलब बहुत टाइम लगेगा, तब तक आदमी थक जाएगा, भरेगी नहीं वो। ऐसे ही कहते हैं कौन बहुत सारे मूर्ख पुत्रों को उत्पन्न करके प्रसिद्ध हुआ है? कोई नहीं हुआ, कोई नहीं हुआ। कहते हैं वरम एका कुलालंबी, वरम मन श्रेष्ठ तो एक ही बहुत है।
कुलालंबी माने कुल की प्रतिष्ठा को रखने वाला, कुल की प्रतिष्ठा करने वाला, यश प्रतिष्ठा को प्राप्त कराने वाला। माने कुल के आचरण को अपनाने वाला, कुल के आचरण को आगे ले जाने वाला एक ही बहुत है। बहुतों को जन्म नहीं है। कहते हैं, यत्र विश्रूयते पिता पिता। जहाँ माने उस उस पुत्र के कारण से ही क्या है, पिता का नाम सुना जाता है, भाई अरे उसका बेटा है ये, उसका बेटा। एक बेटा उसको, अरे भाई उसका बेटा है ये। ऐसे बोलते हैं। तो एक ही पुत्र बढ़िया है, मूर्ख बहुत सारे पुत्र बेकार है। अर्थात श्रेष्ठ एक पुत्र की प्रशंसा की गई है और मूर्ख अनेक पुत्रों की निंदा की गई है। इसलिए अपना एक ही पुत्र श्रेष्ठ हो, बढ़िया है, अनेक मूर्ख होने की अपेक्षा। चलिएगा। आगे कहते हैं, क्या कहते हैं? और बताते हैं। ये तो पुत्र के बारे में बता दिया। <laughs> पुत्र के बारे में बता दिया। अब दूसरे और लोगों के बारे में बता रहे हैं, माता, पिता और भी लोग, ठीक है? उनके बारे में बता रहे हैं कि कौन दुष्ट हैं। नहीं, ऐसे पिता, माता पिता अच्छे नहीं होते। कौन से? देखिएगा। आइएगा, अब हमारा और आपका नंबर आ गया, ठीक है? ऋण करता पिता शत्रुर माता च व्यभिचारिणी, भार्या रूपवती शत्रु पुत्रः शत्रुरपंडितः। ठीक है? कहते हैं कि ऋण करता पिता शत्रु हो, माने ऐसा पिता जो कर्ज लेता रहता है, उल्टे काम करता रहता है, कर्ज ले लेकर के खूब कर्ज बढ़ा लिया है, ऐसा पिता शत्रु है। शत्रु ही है तो कर्ज फिर उसको पटाना पड़ेगा बेचारे को, उसका जीवन खराब हो जाएगा। पुत्र का। कहते हैं ऋण करता पिता शत्रु, माने कर्ज लेने वाला बाप <laughs> पिता दुश्मन है एक तरह से संतान का। और माता चा व्यभिचारिणी, और चचा माने और माता माता कैसी शत्रु है? माता भी शत्रु है, यदि माता व्यभिचार करती है, अर्थात इधर उधर दूसरे लोगों के साथ में गलत कार्य करती है, तो वो माता भी क्या है? शत्रु है। क्यों? क्योंकि उसके कारण से संतान को आ, निंदा झेलनी पड़ेगी, लोग उसको गलत गलत बोलेंगे, ठीक है। और कहते हैं रूप या रूपवती शत्रु, और कह रहे हैं यदि पत्नी सुंदर है तो वो भी शत्रु है। पत्नी सुंदर होनी चाहिए, इसकी बात नहीं है, या बात समझने की। कहते हैं रूप भार्या रूपवती, अर्थात व्यक्ति सुंदर नहीं है और पत्नी सुंदर ले आया।
ये ध्यान रखिए, यहाँ बात विशेष है। पत्नी सुंदर हो तो पति भी सुंदर हो, ठीक है? ऐसा नहीं कि पति तो वो काला कलूटा हो, है टेढ़ा मेढ़ा हो और पत्नी उसकी एकदम सुंदर हो, रूपवती हो तो वो शत्रु है। शत्रु है अर्थात समाज में समाज में उसके साथ कभी भी दुर्घटना हो सकती है, दुर्घटना हो सकती है। इसलिए कहा कि रूपवती भार्या रूपवती शत्रु का अर्थ है यदि पति सुंदर नहीं है, कुरूप है और पत्नी सुंदर है तो शत्रु है। यदि पति सुंदर है, पत्नी सुंदर है तो कोई परेशानी नहीं है, फिर तो कोई परेशानी नहीं, समान है उनका, ठीक है। समाज उनको किसी अलग दृष्टि से देखा गया नहीं, ठीक है। ये वास्तव में भाव है। ऐसा नहीं है कि रूपवती भार्या हो ही नहीं, माने सुंदर पत्नी हो ही नहीं है, मतलब सुंदर स्त्री हो ही नहीं संसार में, नहीं, ऐसा भाव नहीं है। अर्थात बेमोल जोड़ी के लिए बता रहे हैं कि यदि पति कुरूप है, पत्नी रूपवती है, तो वो शत्रु अर्थात उसके कारण से निश्चित रूप से हानि होने वाली है, ठीक है। और कहते हैं पुत्र शत्रु रपंडिता, माना शत्रु रपंडिता, और यहाँ पुत्र भी आ गया कि पुत्र अपंडित माने मूर्ख, मूर्ख पुत्र भी शत्रु है। ये सारे इस प्रकार के शत्रु गिनाए। पिता भी कैसा शत्रु है, माता भी कैसी शत्रु है, पत्नी भी कैसी शत्रु है, और पुत्र भी कैसा शत्रु है, ये लक्षण गिनाए, ठीक है। सब गिना दिए, किसी को छोड़ा नहीं है। चलिएगा, आइए। और कहते हैं अनभ्यासे विषम विद्या अजीर्णे भोजनम विषम विषम सभा दरिद्रस्य वृद्धस्य तरुणे विषम। क्या कहते हैं? कहते हैं कि भाई सुनो, अनभ्यासे विषम विद्या, विद्या जो होती है उसका अभ्यास नहीं करेंगे, प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो विषम हो जाएगी, माने खराब हो जाएगी, भूल जाएंगे, उल्टा सीधा फिर बताएंगे किसी को। इसलिए विद्या अनभ्यासे विषम माने विपरीत अर्थ गलत हो जाती है, भूल जाती है, मतलब हम भूल जाते हैं, तो इसलिए अभ्यास करना चाहिए। अजीर्णे विषम भोजनम, पेट में एसिडिटी बन रही है, और लाओ भैया, और लाओ रसगुल्ला, और लाओ पूड़ी, और लाओ रोटी, लाओ लाओ लाओ, दूध पी लेते हैं, दही खा लेते हैं, चावल खा लेते हैं। तो कहते हैं ऐसा खाया हुआ भोजन पेट में मर रही है गैस, एसिडिटी, और खा लिया ऊपर से, तो कहते हैं वो भो, वो भोजन क्या है, भोजन नहीं है, वो वास्तव में विष बन जाएगा। विष माने रोग पैदा करेगा अंदर जा करके, वही विष है।
विषम सभा दरिद्रस्य। और कहते हैं गरीब आदमी है, निर्धन आदमी है, बेचारा दरिद्र आदमी है। सभा उसके लिए एक तरह से विषय ही है, अपमान ही है। वो सभा में जाएगा तो लोग उसका अपमान ही करेंगे। दरिद्र का, गरीब का, निर्धन का सभा में क्या काम बेचारेगा? तो कहते हैं जो सभा है, वो सभा माने माने बैठक आदि, वो गरीब निर्धन व्यक्ति के लिए एक तरह से विष का ही काम करती है, अर्थात उसको अपमान ही झेलना पड़ेगा वहाँ पर। वृद्धस्य तरुणी विषम। <laughs> बूढ़ा आदमी है और शादी कर लाया नई लड़की से, ठीक है? <laughs> तो वो क्या है, उसके लिए काल है एक तरह से। बूढ़ा है, मरने को हो रहा है, ठीक है? बहुत सारे ऐसे लोग बूढ़े होते हैं, ठीक है? उनकी वासनाएँ शांत नहीं होती हैं, बूढ़े हो जाते हैं, साठ साल के हो जाते हैं, परंतु वो विवाह करना चाहते हैं नई लड़की से, बीस साल की, पच्चीस साल की। तो ये ये इशारा किया है कि भाई वृद्धस्य तरुणी विषम, भाई बूढ़ा बूढ़ा आदमी यदि तरुणी के साथ में विवाह आदि करेगा अर्थात तो मानिएगा उसका हो गया काम, हो गया अर्थात उसका ओम नाम सत्य होने वाला है। विषम का अर्थ यही है, माने उसको जल्दी नष्ट कर देगा। <laughs> बहुत अच्छी बात कही है, ध्यान रखना, ठीक है। चलिए आइएगा और देखते हैं, बहुत सुंदर सुंदर श्लोक है। कहते हैं यस्य कस्य प्रसूतोऽपि गुणवान् पूज्यते नरः। धनुरवश विशुद्ध धनुरवंश विशुद्धोऽपि निर्गुणा किं करिष्यति। यही मूर्ख पुत्र के बारे में बता रहे हैं कि कहते हैं कि यदि यस्य कस्य प्रसूतो प्रसूता गुणवान अपि पूज्यते नरः नरः पूज्यते। कि यस्य कस्य माने जिस किसी जैसे जैसे तैसे किसी भी प्रकार के कुल में, माने छोटे कुल में, नीच कुल में भी, ठीक है, ऐसा भी कुल है, ठीक है, श्रेष्ठ कुल नहीं है परंतु सामान्य कुल है, छोटा कुल है समाज की दृष्टि से। कहते हैं उसका उत्पन्न हुआ कोई गुणवान व्यक्ति है, उसके अंदर गुण है, माने नीच कुल में उत्पन्न हुआ, सामान्य कुल में उत्पन्न हुआ, श्रेष्ठ कुल में उत्पन्न हुआ, परंतु वो क्या है, गुणवान व्यक्ति है। जन्म तो उसका सामान्य कुल में हो गया, नीच कुल में हो गया, परंतु वो गुणवान व्यक्ति है। तो कहते हैं नराहा, इस प्रकार का आदमी भी समाज में पूज्यते, माने उसकी पूजा की जाती है, उसको सम्मान मिलता है, कुल से सम्मान नहीं मिलता। क्या गुणवान होने से सम्मान मिलता है। चाहे सामान्य कुल में भी बहुत सारे महापुरुष हुए हैं, सामान्य कुल में जन्म लिया है परंतु बड़े बड़े कुल वाले उनके सामने नतमस्तक होते हैं, चरण वंदना करते हैं, ठीक है, क्योंकि उनके अंदर गुण है। तो ये कह रहे हैं कि वास्तव में कुल की अपेक्षा से गुणवान होना व्यक्ति का महत्वपूर्ण है, वही उसको यश प्रतिष्ठा दिलाता है, सम्मान दिलाता है। और कहते हैं जैसे एक उपमा दे रहे हैं, उपमा दे रहे हैं कि धनु वंश विशुद्ध अपि, माने वंश माने बांस, जो बांस होता है, जो जंगल में होता है बांस, उसका धनु बनता है, धनु माने धनुष बनता है। तो कह रहे हैं एकदम शुद्ध अच्छा वंश, अच्छा बांस हो, परंतु परंतु क्या है उसमें डोरी नहीं है, कुछ भी तो है ही नहीं उसमें, केवल धनुष धनुष की वो है बस, ठीक है, उसमें तांत नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो वो किसी काम का नहीं है, कितने भी अच्छे बांस से बना लो उसको, क्या लाभ है उसका, कोई लाभ नहीं है। वैसे ही कितने भी श्रेष्ठ कुल में व्यक्ति का जन्म हो जाए परंतु उसके अंदर कोई गुण ही नहीं है, तो वो किसी काम का नहीं है, उसकी कोई प्रशंसा नहीं होती, उसकी पूजा नहीं होती। परंतु यदि अच्छे बांस का धनुष नहीं है, ठीक है, और उस पर तांत लगी है, सब कुछ लगा हुआ है, तो वो क्या है, उसको लोग चलाएंगे, वो लोगों वो वो लोगों को मार भी देगा, अर्थात धनुष का जो काम है वो कर देगा। तो वैसे ही नीच कुल में उत्पन्न हुआ व्यक्ति गुणवान पूजा के योग्य होता है, वो समाज में कार्य आता है। तो कहते हैं विशुद्धोपि निर्गुणा किम करिष्यति, अर्थात ऐसा धनुष जिस प्रकार से डोरी रहित शुद्ध बांस का धनुष क्या करेगा समाज, वो क्या करेगा, कुछ भी नहीं करेगा, चलेगा ही नहीं उससे, ना तो तीर फेंका जा सकेगा। वैसे ही श्रेष्ठ कुल में उत्पन्न हुआ यदि कोई व्यक्ति है, परंतु क्या है उसके अंदर कोई वो ही नहीं है वंश, या वंश का अर्थ है कुल, दो बार आएगा, ठीक है, माने एक वंश माने विशुद्ध वंश का अर्थ है श्रेष्ठ कुल, ठीक है, श्रेष्ठ कुल में यदि वो जन्म ले लिया परंतु गुण है ही नहीं, निर्गुण है वो पूरा, गुण रहित है निर्गुण, ठीक है, तो वो किसी काम का नहीं है, उसको वो मूर्ख है, उसकी निंदा होगी, ठीक है। यहाँ वंश के दो अर्थ हैं, एक वंश का अर्थ है बांस, जंगल की एक लकड़ी होती है, बांस होते हैं बड़े बड़े, और एक वंश का अर्थ होता है कुल। तो यहाँ पुत्र जो मनुष्य के साथ में कुल लगेगा और धनुष के साथ में लगेगा वो बांस, ठीक है। दो प्रकार से इसकी आ, एक प्रकार से दो प्रकार इसका हम संबंध लगाएंगे। और कहते हैं, क्या कहते हैं कि राजा सोचने लगा अपने पुत्रों के बारे में। अपने पुत्रों के बारे में सोचने लगा कि भाई ये जो सारी बातें मैंने बताई और मेरे पुत्र तो ऐसे हैं, उनके बारे में बोल रहा है। कहने लगा कि हा हा पुत्रकनाधीतम गता श्वेतासु रात्रिषु तेन त्वं विदुषां मध्ये पंके गौरिव सीदसी। ठीक है? बहुत सुंदर श्लोक है। राजा कहने लगा, अरे मेरे पुत्र हा हा, धिक्कार है धिक्कार है रे पुत्रक। पुत्रक माने पुत्र को जब निंदा अर्थ में कहा जाता है तो पुत्रक बन जाता है। अरे पुत्र, धिक्कार है धिक्कार है। न अधीतम गतासु एतासु रात्रिषु। ये इतनी रातें पीछे बीत गई, अर्थात दिन बीत गए, अर्थात महीने साल बीत गए, इनमें तुम पढ़े ही नहीं। तू पढ़ा ही नहीं इसमें। धिक्कार है धिक्कार है। कहते तेन त्वं विदुषाम मध्ये पंके गौरिव सीदसी। तू विद्वानों के बीच में, ये मूर्ख पुत्र, उस कारण से तेन माने इस, उस कारण से, उस हेतु से तू पढ़ा नहीं। तो उस कारण से तू विद्वानों के बीच में कैसे पंके गौरिव सीदसी, जिस प्रकार से गाय एक कीचड़ में फंस जाए, किस गहरी कीचड़ में फंस जाए गाय तो वहीं की वहीं ऐसे कूदती रहती, तड़फड़ाती रहती है। चार पैर होते हैं, एक पैर निकालती है तो तीन पैर जम जाते हैं हैं फिर निकालती है दूसरा तो तीन पैर फिर उसके अंदर घुस जाते हैं, वो वहीं फड़फड़ाती रहती है। तो वैसे ही विद्वानों के बीच में तो कैसे फंस गया, जैसे गाय गाय कीचड़ में फंस जाती है, उसी प्रकार से तू मध्यानों विद्वानों के बीच में सीध सी बैठा रहेगा, कुछ भी बोल नहीं पाएगा, वो जैसा कहेंगे वैसा करना पड़ेगा, अर्थात निंदा का पात्र बनना पड़ेगा। हाँ धिक्कार है, तूने कुछ पढ़ा नहीं। ठीक है, और कहते हैं बहुत सुंदर श्लोक, कहते हैं कि अब थोड़ा गद्य एक लाइन आ रही है। राजा कहने लगा, तत् कथम इदानीमेते मम पुत्रा गुणवंतः क्रियन्ताम।
सोचने लगा, तत्कथम माने उस माने उस प्रकार से कैसे? तत् माने तब तब माने उस, ये सब कुछ स्थिति है तो किस प्रकार से? इदानीम अब एते मम पुत्रा, मेरे पुत्र, गुणवंता क्रियंता माने इनको गुणवान बनाया जाए, ये तो मूर्ख ही रह गए। अब इनको गुणवान कैसे बनाया जाए, विद्वान कैसे बनाया जाए? क्यों? फिर श्लोक बोलता है, और श्लोक अच्छा कहते हैं, क्योंकि कहा भी गया है। क्या कहा गया है? आहार निद्रा भय मैथुनम च सामान्यमेतात् पशुभिर्नराणाम्। धर्मो हि तेषामधिको विशेषो धर्मेण हीना पशुभिः समाना। अरे भाई, शास्त्रों में तो ऐसा कहा गया है कि आहार माने भोजन, निद्रा माने नींद माने सोना, भय भय माने डर, ठीक है? मैथुनम च हाँ, निद्रा और, ये भय, मैथुनम च, और मैथुन माने क्या है? मैथुन च मैथुन का अर्थ है आपस में संभोग करना, ठीक है? स्त्री पुरुष का संपर्क होना। सामान्यम एतत् माने ये तो क्या है? सामान्य है। कहां पर? कहते हैं पशु भी नराणाम, पशुओं में और मनुष्यों में, माने मनुष्यों का पशुओं के साथ, पशुओं के साथ क्या है? आहार माने खाना, भोजन करना, निद्रा माने सोना, और क्या? भय माने डरना, और मैथुन माने आपस में स्त्री पुरुष का संपर्क होना। ये तो पशु भी करते हैं, वैसे मनुष्य कर लेता है। भाई पशु भी तो करता है, पशु भी आहार खाता, भोजन करता है, और नींद भी लेता है, सोता भी है, डर भी जाता है कहीं, ठीक है, और मैथुन भी करता है, संतान उत्पत्ति करता है, वो भी करते हैं, और ऐसे मनुष्य करता है। ये तो चार गुण तो सामान्य ही है, दोनों में, पशुओं में और हम में, मनुष्यों में समान है। फिर तो हम भी पशु हो गए। कहते हैं कि ऐसा कहा है कि धर्मो ही तेषाम अधिको विशेषः, तेषाम माने उन मनुष्यों में धर्मो ही, क्योंकि धर्म ही, ही माने क्योंकि उन मनुष्यों में धर्म ही अधिक विशेष है।
पशुओं में धर्म नहीं है, धर्म माने कर्तव्य करने की बुद्धि नहीं है और मनुष्यों में है। बस यही एक गुण ज़्यादा है, बाकी तो समान है। धर्मेण हीना पशु भी समाना। और फिर इसलिए अब धर्म ही नहीं है मनुष्य के अंदर, धर्म माने कर्तव्य का बोध ही नहीं है। तो फिर तो मानिएगा पशु भी समाना, पशु के समान ही है वो। पशु और उनमें कोई अंतर नहीं है। एक तो गुण उनको पशुओं से अलग कर रहा था मनुष्य को, वो भी नहीं है उसके अंदर तो पशु ही हो गया। इसका मतलब ये मूर्ख पुत्रो, तुम तो पशु ही हो। सोचने लगा, बहुत दुखी हो रहा है राजा। दुखी का हर माता पिता दुखी होता है। पहले प्रयास नहीं करता, मौज मस्ती में लगे रहते हैं एंजॉय करते हैं। चलिएगा। और क्या कहते हैं, एक श्लोक और पढ़ लेते हैं। यतः यतः का अर्थ है यहाँ पर क्योंकि, क्या? क्योंकि जैसे धर्मार्थ काम मोक्षाणाम यस्यैकोऽपि न विद्यते अजागलस्तनस्यैव तस्य जन्म निरर्थकम। ये भी बहुत अच्छा एक उपमा दी गई है। क्या उपमा दी गई है? कि एक जो बकरी होती है, बकरी बकरी के यहाँ गलकम्बल लटकता है नीचे, वो किसी का काम का नहीं होता, लगता तो थन जैसा है, थन जैसा लगता है, परंतु उसमें दूध तो नहीं निकलता। दूध तो उसके जो दो थन होते हैं उसमें से निकलता है। वो गल जो गले के नीचे लटकती रहती है, वो किसी काम की नहीं होती, उसके कोई काम नहीं आते। वैसे ही कहते हैं कि ऐसे ही मनुष्य जिसके अंदर ये चीजें नहीं है तो वो मानिएगा वो उसका जीवन निरर्थक है। क्या बता रहे हैं? बता रहे हैं धर्म धर्म अर्थ काम मोक्षाणाम, माने धर्म अर्थ काम मोक्ष चार बताए। कहते हैं इनमें से यस्य एक अपि न विद्यते, जिस मनुष्य का, यस्य माने जिस व्यक्ति का, इनमें से एक भी नहीं है, ना तो वो धर्म करता है, ना अर्थ कमाता है, ना काम करना, तो वो काम अर्थात कुछ अच्छी संतान के लिए कुछ का माने सम वो करता है, संभोग सेक्स आदि करता है, ये भी नहीं करता, ठीक है, कामना और ना मोक्ष, ना वो मोक्ष की तरफ बढ़ता है, ठीक है। और काम के अर्थ बहुत सारे हो सकते हैं, काम माने संतानोत्पत्ति के लिए पुरुषार्थ नहीं करता है, ठीक है, और भी कामनाएं वासनाएं बहुत सारी होती हैं, तो उनमें से वो कुछ भी नहीं करता, जिसके अंदर कुछ भी नहीं है, एक भी न विद्यते, इनमें से एक भी काम नहीं करता।
कहते हैं, अजागलस, अजागलस्तनस्यैव। माने अजा माने बकरी क्या जो गला होता है, उसमें जो स्तन सा लटकता है, वो किसी काम का नहीं, दूध वूध नहीं निकलता उससे। <laughs> उसके समान ही तस्या, माने इस व्यक्ति का, इस प्रकार के व्यक्ति का जन्म निरर्थकम निरर्थक है। अर्थात मूर्ख व्यक्ति का जन्म तो निरर्थक ही है। ना वो धर्म कर सकता, ना अर्थ कमा सकता, ना काम कर सकता, ना वो मोक्ष की तरफ़ जा सकता। तो ऐसे व्यक्ति का तो मानिएगा उपमा देकर के बता दिया, बकरी के गल कंबल के तरह निरर्थक है, कोई लाभ नहीं है। बहुत अच्छी शिक्षा मिल गई मित्रों। आपने कौन सी अंग्रेज़ी की बुक में ऐसी अच्छी शिक्षा पढ़ी है बता दीजिएगा। ठीक, चलिएगा। अब व्याकरण की दृष्टि से हम देख लेते हैं अपने संस्कृत वाले पाठकों के लिए, ठीक है। अब हमारे हिंदी वाले पाठकों का काम हो गया, अब संस्कृत वाले पाठकों के लिए काम कर देते हैं। संस्कृत वालों के लिए काम हुआ है, ऐसी बात नहीं है, ठीक है। आइएगा, देखिएगा, कहा धन्या बाहुभी पुत्र ही तो कहा में संधि हुई है, धन्या में भी संधि हुई है, हसी च, बार बार नहीं बोलेंगे, बहुत बार बोलते हैं, ठीक है। हसी च आठ गुणा लग करके हो गया। कुशूला पूरणा ढकई ही, ठीक है। कहते हैं कि कुशूल माने कि कुशूल का अर्थ होता है कोठी, ठीक है। तो कुशूलस्य माने कुशूलस्य कुशूलानाम आपूर्णम, कुशूलानाम आपूर्णम, कुशूलापूर्णम और कुशूलापूर्णस्य आढकैः, ठीक है। माना कुशूला पूर्वों का, कुशूलों का भरना आढकों के द्वारा, ठीक है। तो कुशूला पूरणा ढकई ढका तई कुशूला पूर्णा ढकई, ठीक है। तो क्या है, कुशूलों के जो कोठी है उसका भरना, तो पहले आपका हो जाएगा षष्ठी और फिर फिर दोबारा भी क्या हो जाएगा, षष्ठी, ठीक है। और इसके बाद वरम एक सामान्य कुलालंबी माने कुलालंबी माने कुल का आलंबन करने वाला, ठीक है। ये व्याकरण में अभी आपको पढ़ाया नहीं है, ये इणनी प्रत्यांत है, ठीक है। यत्र अभ्या विश्रूयते पिता, ये कर्म में, माने पिता सुना जाता है तो धातु से कर्म में है। कर्म क्या है? पिता। पिता में प्रथमा हो गई, कर्म वाच्य है। ऋणकर्ता तो ऋणस्य कर्ता, ऋणकर्ता षष्ठी तत्पुरुष समास हो जाएगा। और सामान्य पिता, शत्रु, माता च व्यभिचारिणी शब्द है स्त्रीलिंग में। भार्या, रूपवती, शत्रु, पुत्र, शत्रु, अपंडिता तो न पंडिता, अपंडिता, ठीक है। और अनभ्यास, अनभ्यासे न अभ्यास, अनभ्यास तस्मिन अनभ्यासे नहीं तत्पुरुष समास। अजीर्णे, ठीक है, न जीर्णम अजीर्णम, ठीक है, और तस्मिन अजीर्णे। भोजनम विषम सामान्य, विषम सभा दरिद्र से षष्ठी है, वृद्ध षष्ठी है, तरुणी विषम सामान्य है ये, ठीक है। बहुत सुंदर सरल श्लोक है ये, देखिएगा। यस्य कस्य प्रसूतः अपि, तो प्रसूतः अपि संधि हो गई है, अतो रोर अपुलता दपुलते और आदगुण एंगा पदांत दत्ती। गुणवान पूज्यते नरः, तो गुणवान माने गुणा, गुणाः सन्ति अस्मिन इति सः गुणवान, माने गुण है जिसमें मत प्रत्यांत है, ठीक है, भगवत के समान रूप चलते हैं। धनुर्वंश विशुद्ध, ठीक है, तो ये धनुर अलग है, वंश विशुद्ध अलग है, ठीक है, माने दो प्रकार से इसमें समास होगा। माने वंशश्चासौ, वंश माने वंश से विशुद्ध वंश, ठीक है, तो वंशश्चासौ विशुद्धश्च वंश विशुद्ध, ठीक है, माने एक बार अर्थ होगा कुल विशुद्ध कुल माने श्रेष्ठ कुल, और एक बार होगा शुद्ध बांस, ठीक है, इस प्रकार से होगा। तो कर्मधारय तत्पुरुष समास हो जाएगा और अतोर और अपुलते से संधि हो जाएगी। निर्गुणा तो निर्गता गुणाः यस्मात् सः निर्गुणः, गुण जिससे निकल गए वो निर्गुणः, कौन सा समास हो गया? बहुव्रीहि। किं करिष्यति सामान्य किम करिष्यति, अनुस्वार से यहीं पर सवर्ण से वा, वा पदांत से पर सवर्ण हो गया है, ठीक है।
हा हा ये अव्यय पुत्र का की संबोधन में न अधीतम न अधीतम का सवर्ण दीर्घ हो गया। गतासु एतासु ये कोई अणची लग गया, ठीक है। छात्रेषु सप्तमी व्यक्ति है तीनों, बहुवचन स्त्रीलिंग में तेन ये हेतु में तृतीया है। त्वम विदुषाम षष्ठी व्यक्ति विदुषाम है, ये शाह है, ठीक है। विदुषाम षष्ठी व्यक्ति बहुवचनांत है। मध्य ये अव्यय पंके सप्तमी व्यक्ति गौ एवं अलग अलग सीधा सी सामान्य, ठीक है। तत कथम कथम अलग है, इदानीम एते तो ये कथम अव्यय, इदानीम अव्यय, ठीक है। एते मम पुत्राः तो मम में षष्ठी हो गई है। पुत्रा गुणवंतया विसर्ग का लोप हो गया। विसर्ग का अर्थात भो, बघो, अगो, अपूर्व से योशी से रू के रेफ को यह हो गया, लोपा शाकल्य से, से यकार का लोप हो गया है, ठीक है। गुणवंता क्रियंताम तो क्रियंताम ये क्रियंताम है, ठीक है। ये ध्यान देंगे, ये क्रिय क्रिय तो ये क्या है क्रियंताम माने कर्मवाच्य का है। तो कर्मवाच्य में आ, क्रियते क्रियते क्रियंते तो लोट का है क्रियताम क्रियताम क्रियंताम तो कर्मवाच्य का है, ठीक है, ध्यान देंगे। कर्म कौन है ये? ये सामान्य आहार निद्रा भय मैथुनम च तो ये सामान्य, ठीक है, या समूह है, माने आहारश्च निद्रा च भयम च मैथुनम च आहार निद्रा भय मैथुनम, ठीक है, समाहार द्वंद्व समास हो गया। सामान्यम एतत् पशु भी नराणाम सरल है, ठीक है, अलग अलग है ये। ये तृतीय बहुवचन है और ये प्रथमा व्यक्ति एक वचन है, ये एतत् सर्वनाम नपुंसकलिंग का, नराणाम षष्ठी व्यक्ति बहुवचनांते। धर्मो ही तेषाम अधिको, मैं धर्मो धर्म ही ही माने क्योंकि निश्चित रूप से धर्म ही धर्मो हसी चलक गया यहाँ पर, ठीक है, अधिका और विशेष हसी चलक गया यहाँ पर भी, यहाँ पर भी हसी चलक गया। धर्मेण हीना पशु भी समाना, ठीक है, हीन माने रहित। आगे आपका धर्मार्थ काम मोक्षाणाम, तो धर्म अर्थ काम मोक्ष में इतर इतर योग द्वंद्व समास है। धर्मश्च अर्थश्च कामश्च मोक्षश्च धर्मार्थ काम मोक्षा तेषाम धर्मार्थ काम मोक्षणाम, इतरेतर योग द्वंद्व समास हो गया। यस्य एकाह अपि ऐसा अलग कर दिया, यस्य एक आ वृद्धिरेची लग गया और फिर यहाँ पर अतोर और अपुल तदपुल लग गया, आद गुणा एंगा पदांत न विद्यते सामान्य। अजागलस्तनस्य, तो अजायाः गलः, अजागलः और अजागल अजागल एव अजागल एव स्तनः अजागल स्तनः, ये कर्मधारय हो जाएगा। पहले षष्ठी होगा फिर कर्मधारय, अजागल गल रूपी स्तन, ठीक है। और तस्य अजागल स्तनस्य, और फिर आदगुण लग गया, तस्य जन्म निरर्थकम, ठीक है, सरल है। चलिएगा आगे की कक्षा में मिलेंगे, आगे के श्लोक में मित्रों, ठीक है। निरंतर जुड़े रहिएगा, बहुत सुंदर कक्षा है, पढ़ते रहिएगा, अन्यों को भी शेयर करते रहिएगा। अच्छी अच्छी बातें हैं भारतीय संस्कृति की, वैदिक संस्कृति की, आपके घरों तक पहुंचे, यही हमारा उद्देश्य है। सर्वेभ्यो नमः।